मूवी की शुरुआत में हमें लाखों साल पहले का समय दिखाया जाता है, जहां पर हम लुसिफर को देखते हैं जो गॉड के खिलाफ होकर उनसे लड़ने लगता है। इसीलिए गॉड उसे स्वर्ग से बाहर करके नर्क में फेंक देते हैं, जहां पर लुसिफर का भाई Archangel Michael उसे पकड़कर अपनी तलवार से उसे जंजीरों में बांध देता है। तभी लुसिफर कसम खाता है कि मैं एक दिन नर्क से निकलकर स्वर्ग में वापस जरूर जाऊंगा और गॉड की जगह लेकर पूरी दुनिया को तबाह कर दूंगा। उसके बाद सीन शिफ्ट होती है 2022 में और हम लॉरा नाम की एक लड़की को देखते हैं जो कि इटली शहर में एक आर्ट स्टूडेंट है और लॉरा इटली के सबसे अच्छे आर्टिस्ट के बारे में एक कहानी लिख रही थी। इस कहानी में उसने लिखा था कि इटालियन आर्टिस्ट कभी भी एंजल्स और डेमोस पर विश्वास नहीं करते थे। जब लॉरा अपने प्रोफेसर को ये कहानी बताती है तो प्रोफेसर कहते हैं कि उसकी कहानी बहुत खराब है। असल में इस कहानी से उनकी हिस्ट्री की इंसल्ट हो रही थी, इसीलिए वह इस कहानी की बुराई करते हैं। उसके बाद लॉरा अपने दोस्त मैक्रोनी से मिलती है जो कि एक चर्च में फादर है और आज ही के दिन उनके चर्च में जीसस के कफन की एग्जीबिशन लगने वाली होती है। फिर फादर मैक्रोनी लॉरा को एग्जीबिशन में आने के लिए एक स्पेशल पास देते हैं और उसे जीसस का कफन दिखाते हैं जिस पर जीसस का खून भी लगा हुआ था। उसके बाद वह लॉरा चर्च में आया नया स्टेचू दिखाते हैं। इस स्टेचू में माइकल ने लुसिफर को हराकर उसके ऊपर पैर रखा हुआ था और स्टेचू को देखने के बाद वह दोनों शैतानी शक्तियों के बारे में बात करते हैं और फिर मैक्रोनी वहां से चला जाता है। यहाँ लॉरा अपने कहानी के लिए उस स्टेचू का स्केच बनाने लगती है और इसी दौरान उसे महसूस होता है कि किसी ने उसका नाम लेकर उसे पुकारा है, लेकिन जब वह आसपास देखती है तो उसे कोई भी दिखाई नहीं देता। सिर्फ कुछ घंटों बाद एग्जीबिशन बंद होने वाला होता है। तभी हम एक अनजान औरत को एग्जीबिशन में आते हुए देखते हैं और वह उस स्टेचू की तरफ जाती है और लॉरा को दूर से ही देखने लगती है। इसी दौरान हम उस स्टेचू में लुसिफर का सर हिलते हुए देखते हैं। तभी लॉरा को फिर से कोई आवाज आती है, इसीलिए वह चेक करने के लिए वहां से आगे जाती है, जहां पर उसे एक खिड़की पर एक कौवा बैठा हुआ दिखाई देता है। और जब लॉरा का ध्यान कौवे पर होता है तब वह अनजान औरत स्टेचू से माइकल की तलवार चुराकर वहां से जाने लगती है और तभी वहां का गार्ड लॉरा से पूछता है कि वह अभी तक यहाँ पर क्या कर रही है, जिस पर लॉरा उसे बताती है कि मेरे पास इस एरिया में आने की परमिशन है। तब गार्ड कहता है कि एग्जीबिशन बंद होने वाला है, इसीलिए वह यहाँ से चली जाए। जिसके बाद लॉरा नोटिस करती है कि स्टेचू से तलवार गायब है। अब लॉरा को अजीब लगने लगता है और जल्दी से वहां से चली जाती है, लेकिन बाहर जाने वाला दरवाजा बंद होता है, इसीलिए लॉरा बाहर जाने के लिए दूसरा दरवाजा ढूंढती है और वापस कॉरिडोर में आ जाती है, जहां वह देखती है कि एक औरत ने तलवार से गार्ड का सिर काट दिया है। ये देखकर लॉरा बहुत डर जाती है और भागकर एक रूम में जाकर छुप जाती है। और यहाँ अनजान औरत उस गार्ड की आंखों को स्कैन करके जीसस की कफन के सिक्योरिटी लेजर को ऑफ कर देती है और फिर तलवार से उस कांच को तोड़ती है। जब मैक्रोनी को कांच टूटने की आवाज़ सुनाई देती है तो वह जल्दी से वहां आ जाता है और उस औरत को रोकने की कोशिश करता है। तब वह औरत मैक्रोनी के छाती पर तलवार घुसा देती है, जिसके बाद वहां उस औरत के कुछ आदमी आते हैं और उस कफन को अपने साथ ले जाने लगते हैं। इसी दौरान वह औरत लॉरा को देख लेती है और अपने आदमियों को उसे भी साथ ले जाने के लिए कहती है। फिर यहाँ मैक्रोनी समझ गया था कि वह अनजान औरत जीसस के कफन का इस्तेमाल किसी गलत काम के लिए करने वाली है, इसीलिए वह गॉड माइकल से प्रार्थना करके उन्हें अपने शरीर में आने को कहता है ताकि वह उस औरत को रोक सके। जब गॉड माइकल उसकी प्रार्थना सुनते हैं तो वह तुरंत मैक्रोनी के शरीर में आ जाते हैं और उस औरत के कार का पीछा करने लगते हैं। जब वह औरत फादर मैक्रोनी को देखती है तो वह समझ जाती है कि उसके शरीर में माइकल आ गया है। अब क्योंकि मैक्रोनी का शरीर बहुत घायल था, इसीलिए माइकल को रुकना पड़ता है। और इसी बीच हम कुछ अमीर लोगों को देखते हैं जो कि एक बच्चे को वायलिन बजाते हुए सुन रहे थे और बच्चे की परफॉर्मेंस खत्म होने के बाद डॉक्टर लॉरेंट बताते हैं कि ये बच्चा फेमस म्यूजिशियन का एक क्लोन है और आगे ये भी बताता है कि हमारी कंपनी मरे हुए लोगों की DNA लेकर इनका क्लोन बनाती है और इन बच्चों को अमीर पेरेंट्स ही खरीद सकते हैं। फिर इसी दौरान वहां वही अनजान औरत आती है और तभी हमें पता चलता है कि उस औरत का नाम लिज होता है। तभी लिज लॉरेंट को बताती है कि उसे जीसस का कफन मिल गया है। फिर ये सुनकर लॉरेंट उस औरत के साथ चला जाता है और ये लोग लुसिफर नाम के विला में जा रहे थे। इससे हमें पता चलता है कि वह सभी लुसिफर के गुलाम है और यहाँ लॉरेंट जीसस के कफन को देखने के लिए बहुत उतावला होता है, क्योंकि जीसस के खून से DNA निकालकर वह उनका क्लोन बना सकता है। और दूसरी तरफ जब लॉरा की आँख खुलती है तो वह एक सेल में बंद होती है और यहाँ लॉरा के अलावा तीन और लड़कियों को किडनैप किया हुआ था। और तभी सेल में डॉक्टर्स की टीम आती है और सभी के ब्लड सैंपल लेने लगते हैं। असल में डॉक्टर लॉरेंट इन लड़कियों के जरिए जीसस का क्लोन पैदा करने वाला होता है। और दूसरी तरफ माइकल को देखते हैं जो चर्च में वापस आ जाता है। यहाँ के फादर्स मैक्रोनी को जिंदा देखकर बहुत हैरान हो जाते हैं, जबकि मैक्रोनी की बॉडी में माइकल था, लेकिन माइकल उन्हें इस बारे में कुछ भी नहीं बताता। और माइकल फादर से पूछता है कि जीसस की कफन के सिक्योरिटी की जिम्मेदारी किसकी थी, जिस पर फादर बताते हैं कि कार्डिनल कफन की सिक्योरिटी कर रहा था, लेकिन वह अचानक अनस्टेबल हो गया और डेमन्स के बारे में बातें करने लगा, इसीलिए उन्होंने उसे एसाइलम में भेज दिया। फिर यहाँ माइकल फादर को लॉरा का स्पेशल पास दिखाता है और उसके बारे में पूछता है, लेकिन किसी को पता नहीं था कि लॉरा कौन है। जिसके बाद माइकल कार्डिनल से मिलने के लिए एसाइलम जाने लगता है, जिस दौरान एक कौवा उनकी गाड़ी का पीछा करते हुए दिखाई देता है। और दूसरी तरफ डॉक्टर्स जीसस के कफन से DNA निकालने की कोशिश कर रहे होते हैं।
और वहीं माइकल एसाइलम में जाकर कार्डिनल से मिलता है। कार्डिनल के पास गन होती है और वह बहुत डरा हुआ होता है और जैसे ही कार्डिनल माइकल को छूता है तो वह समझ जाता है कि वह फादर मैक्रोनी नहीं है। तब माइकल उसे सारी सच्चाई बता देता है, जिसे सुनकर कार्डिनल को माइकल पर विश्वास हो जाता है और वह माइकल को एसाइलम के अंदर ले आता है, जहां कार्डिनल उन्हें बताता है कि मैं यहाँ सिर्फ इसीलिए रहता हूं ताकि लुसिफर विला पर नजर रख सकूं। उसके बाद माइकल को वह लुसिफर विला दिखाता है जिसके अंदर नर्क में जाने का दरवाजा है और यहाँ कार्डिनल माइकल को लिज के बारे में बताते हुए कहता है कि लुसिफर के लोग अक्सर बातें करते हैं कि एक दिन लुसिफर वापस लौट आएगा और वह लोग सालों तक लुसिफर के लिए बच्चे लेकर आए ताकि लुसिफर उनके शरीर पर कब्जा करके बाहर आ सके, लेकिन वह सभी बच्चे इतना स्ट्रांग नहीं थे कि लुसिफर उनके बॉडी में रह सके। और कार्डिनल ये भी बताता है कि लुसिफर के लोग जीसस के कफन को इसलिए चुराया है ताकि वह उसकी मदद से जीसस का क्लोन बना सके, क्योंकि जीसस का क्लोन बहुत स्ट्रांग होगा और लुसिफर उस क्लोन के शरीर में आकर आसानी से बाहर आ सकेगा। फिर ये सब जानने के बाद माइकल कार्डिनल से वादा करता है कि वह उन्हें ऐसा करने से पहले रोक लेगा। उसके बाद कार्डिनल माइकल को उस विला के पास ले जाता है और जैसे ही माइकल उस विला में पहुंचता है तब उसकी तलवार हिलने लगती है। ठीक उसी समय लुसिफर अपनी जंजीरों को खींचकर खुद को आजाद कर लेता है। फिर दूसरी तरफ लॉरेंट को लॉरा के ब्लड टेस्ट से पता चलता है कि उसका डीएनए जीसस के क्लोन के लिए 100% मैच हो रहा है। अब लिज लॉरेंट को प्रोसेस आगे बढ़ाने को कहती है। उसके बाद डॉक्टर्स की टीम लॉरा को सर्जरी के लिए ले जाने लगते हैं। तब लड़कियां अपने बचाव के लिए जंजीरों का इस्तेमाल करती है। फिर ये देखकर वहां पर और भी नर्स आ जाते हैं और वह लॉरा के साथ साथ ब्रेंडा नाम की लड़की को भी सर्जरी के लिए ले जाते हैं। तब डॉक्टर उनके पेट में जीसस के डीएनए से निकले इम्प्लांट एक्स इंजेक्ट करते हैं और इसी दौरान लिज खुद को एंजेल बताती है और लॉरा से कहती है कि मैं जानती हूँ कि तुम भी हम में से एक हो, क्योंकि मैंने तुम्हारी डायरी में लुसिफर के स्केच देखे थे। फिर दूसरी तरफ कार्डिनल माइकल को एक गुफा के पास छोड़ देता है जहां से उस विला तक पहुंचने का रास्ता था। तभी कार्डिनल उस कौवे को गोली मार देता है जो कि बहुत समय से उनका पीछा कर रहा था। फिर कार्डिनल अपना गन माइकल को दे देता है और माइकल उस गुफा के अंदर चला जाता है और दूसरी तरफ विला में लॉरा और ब्रेंडा को दुल्हन की तरह सजाया जाता है और उन्हें एक खंभे से बांध दिया जाता है, जिसके बाद नर्क के दरवाजे से एक बीस्ट बाहर आता है जो दोनों लड़कियों को एक पिंजरे में डालकर नर्क में ले जाता है और यहाँ अंदर आते ही एक डेमन्स का ग्रुप उस पिंजरे को घेर लेते हैं। तभी वहां पर लुसिफर आता है और ब्रेंडा के अंदर चला जाता है। फिर ब्रेंडा उससे बचने की कोशिश करती है, लेकिन वह उसे बर्दाश्त नहीं कर पाती और उसकी मौत हो जाती है। उसके बाद लुसिफर बाहर आता है और लॉरा के अंदर चला जाता है।
लॉरा की बॉडी बहुत स्ट्रांग होती है, इसीलिए वह लुसिफर के हावी होने के बाद भी वह बच जाती है। इसीलिए लुसिफर डिसाइड करता है कि जीसस का क्लोन लॉरा से ही पैदा होगा। अब लॉरा को नर्क से बाहर लाया जाता है, जहां लिज और बाकी लोग उसका वेलकम करते हैं। उसके बाद लिज लॉरा को दूसरे सेल में ले जाती है और उसे बताती है कि वह बच्चे की डिलीवरी होने के बाद यहाँ से जा सकती है। वहीं दूसरी तरफ माइकल को देखते हैं जो विला में आ जाता है। तभी गार्ड्स उसे देख लेते हैं और उसके कंधे पर गोली मार देते हैं, लेकिन माइकल किसी तरह उन गार्ड्स को मार देता है और फिर एक गार्ड की यूनिफॉर्म पहनकर लैब में पहुंच जाता है, जहां पर वह जीसस के कफन को उठाकर अपने पास रख लेता है। और इसी बीच वहां पर लॉरेंट आ जाता है, जिसे देखकर माइकल उसे तुरंत पकड़ लेता है और पूछता है कि आखिर वह ऐसा क्यों कर रहे हैं, जिस पर लॉरेंट बताता है कि ये सब वह नई शुरुआत के लिए कर रहे हैं। उसके बाद माइकल लैब में रखे गैस को ऑन कर देता है और आग लगाकर पूरी लैब को जला देता है, जिसके कारण पूरी बिल्डिंग में अलार्म बजना शुरू हो जाता है। तब लॉरा एक नर्स से उसे जाने देने के लिए कहती है, लेकिन वह नर्स उसे सेल से बाहर नहीं जाने देता। तभी अचानक माइकल वहां आकर नर्स को मार देता है और यहाँ जब लॉरा मैक्रोनी को जिंदा देखती है तो उसे गले लगा लेती है। तभी माइकल को लुसिफर की आवाज आती है, जिस पर लुसिफर बताता है कि वह आज़ाद हो चुका है, लेकिन माइकल को समझ में नहीं आ रहा था कि वह आज़ाद कैसे हो गया। अब माइकल बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाता है, जिससे लॉरा को लगता है कि शायद वह भी लिज का ही आदमी है, इसीलिए लॉरा वहां से भाग जाती है। तब माइकल उसका पीछा करता है और उसे गार्ड से बचाकर एक रूम में ले जाता है और यहाँ माइकल उसे विश्वास दिलाता है कि वह उसकी तरफ है और उसे बचाने के लिए आया है। इसके बाद वह दोनों उस गुफा से बाहर जाने लगते हैं। इसी दौरान लिज अपने आदमियों को उनके पीछे भेज देती है और लॉरा के पेट में पल रहा बच्चा बहुत तेजी से बढ़ रहा था, इसीलिए लॉरा को अच्छा फील नहीं होता है। फिर थोड़ी देर बाद नर्क से निकला हुआ बीस्ट वहां आ जाता है, जो कि माइकल से लड़ने लगता है और माइकल का शरीर बहुत घायल हो चुका था, इसीलिए वह बीस्ट से हार जाता है। तब लिज अपने आदमियों के साथ वहां आती है और लॉरा को पकड़कर सेल में बंद कर देती है और दूसरी तरफ माइकल को जंजीरों से बांध दिया जाता है, लेकिन माइकल अपनी शक्तियों से जंजीरों को तोड़कर आजाद हो जाता है। उसके बाद माइकल उस बीस्ट से बचकर नर्क के अंदर चला जाता है, जहां पर एक डेमन माइकल को देखकर उस पर हमला कर देता है, लेकिन माइकल किसी तरह उसे दूर फेंक कर वहां से भाग जाता है और उस जगह पर पहुंच जाता है जहां उसने लुसिफर को कैद किया था। यहां पर माइकल देखता है कि उसकी तलवार वहां से गायब है। तभी बहुत सारे डेमोस वहां आ जाते हैं और माइकल को पकड़कर कैद कर देते हैं। फिर दूसरी ओर लॉरा अपने पेट में मौजूद बच्चे को अल्ट्रासाउंड से स्कैन करके स्क्रीन पर देखती है। तभी अचानक से वह बच्चा दहाड़ते हुए लॉरा को देखने लगता है, जिससे लॉरा बहुत डर जाती है और उसकी आंखें खुल जाती है। असल में ये लॉरा का एक सपना था। इधर लिज लॉरा के पास बैठी हुई थी। वह लॉरा से पूछती है कि क्या लुसिफर ने तुम्हारे साथ बात किया है, जिस पर लॉरा कोई जवाब नहीं देती है। उसके बाद लिज उसे लुसिफर की कहानी सुनाकर लुसिफर की तारीफ करती है और लॉरा से वादा करती है कि वह बच्चे के पैदा होने के बाद उसे छोड़ देगी। फिर दूसरी तरफ नर्क में कुछ बच्चों का ग्रुप माइकल को बंधा हुआ देखता है और ये वही बच्चे थे जिन्हें लिज के लोगों ने लुसिफर के हवाले किया था। तभी माइकल सभी बच्चों से वादा करता है कि अगर वह उसकी तलवार ढूंढकर उसे देंगे तो वह उन्हें यहाँ से आज़ाद कर देगा। इसी दौरान यहाँ पर डेमोस आ जाते हैं, जिन्हें देखकर कुछ बच्चे भाग जाते हैं और कुछ बच्चों को डेमन द्वारा पकड़ लिया जाता है। इधर सेल में लुसिफर लॉरा के दिमाग में जाकर उससे बात करता है और उसे ऑफर देता है कि अगर वह बच्चे को पैदा करती है तो वह उसे उसकी परिवार को मारने वाले कातिल को खत्म करने की शक्ति देगा और साथ ही अगर उसे लिज को मारना है तो वह उसे भी मार सकती है। तभी लॉरा लुसिफर के ऑफर को एक्सेप्ट कर लेती है और बच्चे को संभालने लगती है। उसके बाद जब एक नर्स कुछ टेस्ट करने आता है तब लॉरा अपने नई शक्तियों से उसे मार देती है और वहां से भाग जाती है। तब उसके सामने दूसरा नर्स आ जाता है, जिसे देखकर लॉरा उसे भी पीट पीट कर मार देती है। और लॉरा को जब होश आता है कि उसने दो लोगों को मार दिया है तो वह बहुत ज्यादा घबरा जाती है और डिसाइड करती है कि वह अपने पेट में पल रहे बच्चे को मार देगी। उसके बाद लुसिफर उसे माँ कहकर उसे इमोशन करने की कोशिश करता है और बच्चे को मारने से रोकता है, लेकिन लॉरा उसके आवाज को नजरअंदाज करती है और एक रूम में जाकर क्लोरीन पी लेती है। तब लुसिफर लॉरा पर कंट्रोल करके उसे उल्टियां करा देता है और उस बच्चे को बचा लेता है। तभी लिज वहां आ जाती है और लॉरा पर चिल्लाने लगती है, पर लॉरा के शरीर में अब भी लुसिफर होता है जो कि अपने पावर से उस रूम के दरवाजे को बंद कर देता है और लिज को पकड़कर उसके ऊपर उल्टियां कर देता है। दरअसल लुसिफर लिज को उसकी गलतियों के लिए सजा दे रहा था, क्योंकि लिज के होते हुए लॉरा उस बच्चे को मारने वाली थी। और यहाँ लुसिफर लिज से कहता है कि बच्चे की पैदा होने पर यहाँ के सभी लोगों को मरना होगा। साथ ही कहता है कि बच्चे के पैदा होने के बाद लॉरा को मार देना। उसके बाद लॉरा को हीलिंग पोर्ट के अंदर रखा जाता है ताकि वह दोबारा से अपने बच्चे को मारने की कोशिश ना कर सके। उसके बाद लुसिफर नर्क में एक डेमन के अंदर जाकर माइकल के पास जाता है और उसका मजाक उड़ाता है। तभी नर्क में मौजूद वह बच्चे उन दोनों की बातें सुन लेते हैं, जिससे उन्हें समझ आ जाता है कि माइकल उन्हें बचाने के लिए आया है। फिर लुसिफर के जाने के बाद वह बच्चे माइकल की मदद करने का सोचते हैं और वह तलवार ढूंढकर माइकल को दे देते हैं, जिसे पकड़कर माइकल अपने असली रूप में आ जाता है। इसके बाद माइकल वापस से मैक्रोनी के रूप में आता है और वह लॉरा के पास जाता है ताकि वह उस बच्चे को पैदा होने से रोक सके। फिर लॉरा के पास पहुंचकर उसके पोर्ट को दूसरे रूम में ले जाता है और लॉरा को समझाने की कोशिश करता है कि उसके पेट में नॉर्मल बच्चा नहीं है। तभी लॉरा के अंदर मौजूद लुसिफर माइकल पर हमला करके उसे दूर फेंक देता है और लुसिफर उसे बुरी तरह मारने लगता है और उसकी पूजा करने के लिए कहता है, लेकिन माइकल इस बात से इनकार कर देता है, जिससे लुसिफर को गुस्सा आ जाता है और वह माइकल की गर्दन पर अटैक करता है। पर माइकल अभी भी हार नहीं मानता और कहता है कि ये सब गॉड की मर्जी से हो रहा है और साथ ही ये भी कहता है कि अगर लुसिफर जीसस की पवित्र शरीर पर जाएगा तो जीसस उसे अपने कंट्रोल में कर लेंगे। फिर ये सुनकर लुसिफर को बहुत गुस्सा आ जाता है और वह माइकल को मारकर बेहोश कर देता है। तब लिज अपने लोगों के साथ वहां आ जाती है, जहां पर लुसिफर लिज से उसके बच्चे को मारने के लिए कहता है, लेकिन लिज को लगता है कि ये सब लॉरा बोल रही है, इसीलिए वह बच्चे को मारने की जगह पैदा होने देती है और बच्चे के पैदा होने के तुरंत बाद लिज उसे अपने पास रख लेती है और नर्क का दरवाजा खोलकर लॉरा को इसमें फेंक देती है। अब लिज उस बच्चे को अपने लोगों के सामने ले जाती है, जिसे देखकर सभी अपने घुटनों पर बैठ जाते हैं और लिज अनाउंस करती है कि इस बच्चे को पानी की बजाय खून से नहलाया जाए। उसके बाद लिज बीस्ट को सभी लोगों को मारने का आदेश देती है, जिसे सुनकर बीस्ट सभी लोगों को मारने लगता है। यहाँ लॉरेंट मरने से पहले बच्चे के सर को चूमता है और फिर बीस्ट उसे भी मार देता है। इस बीच माइकल जाग जाता है और खिड़की को बंदूक से तोड़कर रूम बाहर आ जाता है, जहां वह देखता है कि लॉरा नर्क के दरवाजे पर लटकी हुई है। माइकल उसकी मदद करके उसे बचा लेता है। वहीं लिज अपनी गाड़ी पर बच्चे को ले जाने लगती है, तभी लॉरा वहां पर पहुंच जाती है और लिज को धक्का देकर अपने बच्चे को वापस ले लेती है। उसके बाद माइकल लॉरा को बताता है कि वह बच्चा डेमन का नहीं बल्कि गॉड का है, क्योंकि लॉरा को लुसिफर ने नहीं बल्कि गॉड ने चुना था। अब लॉरा गाड़ी से सीधा कार्डिनल को खोजने के लिए निकल जाती है, जबकि माइकल नर्क के दरवाजे को बंद करने के लिए वहीं रुक जाता है। जैसे ही वह दरवाजा बंद करता है वहां बीस्ट आ जाता है और फिर से उस दरवाजे को खोल देता है। तभी माइकल को वहां पर कुछ बम दिखाई देते हैं, जिन्हें माइकल एक्टिव कर देता है, जिससे वहां बहुत बड़ा ब्लास्ट हो जाता है। इस ब्लास्ट से विला के खत्म होने के साथ साथ नर्क का दरवाजा भी बंद हो जाता है। फिर कुछ समय बाद कार्डिनल और लॉरा उस बच्चे को चर्च में ले आते हैं, जहां वह जीसस के कफन को वापस रख देते हैं। फिर दूसरी ओर माइकल नर्क में जाकर उन बच्चों को आजाद कर देता है। अब कुछ साल बीत जाते हैं, जहां लॉरा और उसका बच्चा अब कार्डिनल के साथ उसके एसाइलम में रहते हैं। तभी अचानक लिज उस बच्चे को देखने के लिए वहां आती है और लुसिफर को बुलाने की कोशिश करती है। वह बच्चा जैसे ही लिज की ओर देखता है तब उसकी नाक से लुसिफर बाहर आते हुए दिखाई देता है, लेकिन वह बच्चा लुसिफर को वापस अपने शरीर में खींच लेता है, यानी कि गॉड ने लुसिफर को हमेशा के लिए अपने कब्जे में कर लिया होता है।
और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है।